भोजन आधा पेट कर दुगना पानी पीऊ, तिगुनो श्रम चौगुन हसी, बरस सवा सौ जीव। जी हाँ, समाचार प्लस के Vote Express का कारवां पहुंच चुका है काका हाथरसी के शहर हाथरस में। हाथरस वो शहर जिसका नाम सत्ता बदलने के साथ ही बदल जाता है, कभी महामाया नगर तो कभी हाथरस। उन्नीस सौ सत्तानवे में तत्कालीन सरकार ने आगरा, मथुरा और अलीगढ़ के कुछ हिस्सों को काटकर नए जिला का गठन किया और नाम रखा गया महामाया नगर, जिसका नाम बाद में बदलकर काका हाथरसी के नाम पर हाथरस रख दिया गया।
हाथरस उत्तर प्रदेश का एक ऐसा शहर जो भले ही क्षेत्रफल के हिसाब से एक छोटा शहर है, लेकिन प्रदेश की राजनीति में इस क्षेत्र का अहम योगदान रहा है, जिसका असर इस शहर के नाम पर भी पड़ते रहता है। 3 मई उन्नीस सौ सत्तानवे को अलीगढ़, मथुरा और आगरा जिले के कुछ हिस्से को मिलाकर बनाए गए इस नए जिले का नाम सरकार बदलने के साथ ही बदल जाती है। तत्कालीन मुख्यमंत्री मायावती सरकार में इस जिले का गठन किया गया था और उस समय इस नए जिले का नाम गौतम बुद्ध की मां के नाम पर महामाया नगर रखा गया था। और जब 2012 में सपा सरकार आई तो इसका नाम बदलकर हाथरस कर दिया गया, जो हिंदी के हास्य कवि और हाथरस में ही जन्मे काका हाथरसी के नाम पर रखा गया। और जब हमारी Vote Express अपनी चुनावी सफर में हाथरस की यात्रा पर निकली तो हमने भी काका हाथरसी स्मारक पार्क से ही यात्रा की शुरुआत करने की सोची।
Vote Express के इस खास कार्यक्रम में हम यहाँ के तमाम लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ की चुनावी फिजा किस तरफ जा रही है, यहाँ चुनावी माहौल किस तरह का है और कौन सी पार्टी के लोग यहाँ के लोगों को ज्यादा अच्छे लगते हैं प्रदेश में सरकार बनाने के लिए। तमाम लोगों से बातचीत करेंगे। हाथरस के लिए सबसे बड़ा मुद्दा क्या है?
सबसे बड़ा मुद्दा हाथरस में रेलवे क्रॉसिंग का फाटक है ना, वो मुद्दा। रेलवे से मतलब जब गाड़ियाँ निकलती हैं तो गाड़ी का फाटक खुलने के बाद में करीबन करीबन डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे जाम लगा रहता है। मेन प्रॉब्लम हाथरस की यही है।
रेलवे क्रॉसिंग का मेन मुद्दा है और हम भी जब हाथरस में आए थे तो आधा घंटा हमें भी फाटक पे खड़े रहना पड़ा था। तमाम लोगों से बातचीत करेंगे। बाबा, हाथरस में चुनाव का सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? जब आप वोट डालने जाओगे तो क्या आपके दिमाग में चल रहा होगा?
भाई ओवर ब्रिज बनना चाहिए। वहाँ काफ़ी जो है दो दो घंटा तीन तीन घंटा लगे जाते हैं बाहर निकलने में, और आए दिन आज जो है हादसा है जाते हैं, बड़ी प्रॉब्लम है।
तो कौन सा नेता है काका जो यहाँ पे जाम से मुक्ति दिलाएगा, रेलवे फाटक पे जो है वो पुल बनाए या अंडरपास बनाए, कौन मुख्यमंत्री कौन अच्छा लगेगा आपको?
मुख्यमंत्री को तो अभी भाजपा आते हम संतुष्ट हैं।
सबसे बड़ा मुद्दा क्या है Hathras में चुनाव का?
सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि एक तो गरीबी गरीबी है यहाँ और सबसे ज़्यादा के काम नहीं लोगों को मिल पा रहे हैं। ये नोटबंदी के चक्कर में और लोगों को समस्याओं से जूझना पड़ रहा है। इस चक्कर में काम भी बंद पड़े हैं लोगों के।
Hathras एक ऐसा जिला रहा है कि पिछले दो सरकारों में, जो इससे पहले की सरकार थी और अब जो वर्तमान सरकार है, एक न एक विधायक यहाँ का मंत्री जरूर बनता है। तमाम लोगों से बात करेंगे हम। आ, मंत्री इस जिले को मिलता रहा है पिछले दस साल से, लेकिन इस जिले में आज सबसे बड़ा मुद्दा क्या है?
रोजी रोज़गार का सबसे बड़ा मुद्दा है। मूलभूत आवश्यकता है लोगों की पूरी नहीं हो पाती हैं। यातायात की समस्या तो है ही है।
काका हाथरसी का शहर है, हम उनके स्मृति भवन पे अभी स्मारक समिति के भवन पे हम खड़े हैं। तमाम सरकारें आई, नेता आया, Hathras की जो पहचान काका हाथरसी, वो पहचान उस तरह से उभर कर सामने आ पा रही पूरी दुनिया में जैसा आना चाहिए?
Hathras का नाम काका जी ने पूरी दुनिया में किया, लेकिन Hathras को इस तरह से डेवलपमेंट नहीं किया गया जो काका जी ने Hathras का नाम डेवलपमेंट किया, पूरी दुनिया में फैलाया, लेकिन Hathras के नेताओं ने इतना नाम रोशन नहीं किया। आज Hathras की जनता पूरी तरह से बेरोजगारी से जूझ रही है। बेरोजगारी और जाम की झाम में फंसी हुई है जनता को कुछ मिलने वाला नहीं है यहाँ कुछ ना आगे भी उम्मीद नहीं कर पा रही है, क्योंकि हर कोई नेता आता है, बड़ी बड़ी बातें करता है और बाद में चला जाता है, यहाँ कुछ है नहीं।
क्या उम्मीद लगती है आपको कि यहाँ Hathras में इतने लंबे समय से आप रह रहे हैं, चुनावी जो फिजा है वो कौन सी करवट लेने जा रही है Hathras में?
Hathras वैसे तो मैं बता दूं आपको कि काफ़ी लंबे समय से बहुजन समाज पार्टी का यहाँ पे वर्चस्व रहा है। जब से रामवीर उपाध्याय जी यहाँ चुनाव लड़े हैं, लगातार चुनाव जीतते रहे हैं। उसके बाद में पिछली बार जो विधायक हुए हैं गेंदालाल चौधरी, वो भी बहुजन समाज पार्टी के थे। लेकिन अब कुछ फिजा, जैसे कि मोदी का अभी मॉब बना था, लेकिन जब नोटबंदी का मामला आया तो वो मॉब भी ठंडा सा दिखाई दे रहा है।
नोटबंदी के बाद ठंडा सा दिखाई दे रहा है, क्या नोटबंदी एक बड़ा मुद्दा होगा क्या Hathras में?
सर्वप्रथम तो आपका समाचार प्लस का शुक्रिया अदा इसलिए करता हूँ कि आपने Hathras की समस्या को अपने चैनल पर दिखाने का प्रयास किया। जहाँ तक Hathras का प्रश्न है और Hathras की समस्याओं का प्रश्न है, जैसे अन्य भाइयों ने बताया कि Hathras की मेन जगह है तालाब चौराहा, जहाँ रेलवे का फाटक है, वह चारों तरफ से आने वाला शहर में यदि आप कहीं से एंटर होंगे तो पहले उस चौराहे पर जाएंगे और उस चौराहे पर स्वागत करता है आपका ट्रैफिक जाम, जिससे लोग ये कहते हैं इससे तो सरकारें न हो तो ज़्यादा अच्छा है। सर्वप्रथम तो ये समस्या है हाथरस की कि वो तालाब चौराहा बढ़िया होना चाहिए, उसमें ओवरब्रिज निर्माण होना चाहिए। हाथरस चूँकि शांतप्रिय शहर है, उद्योगों, उद्योगपतियों का शहर माना जाता रहा है। आज यहाँ बेरोजगारी की बहुत बड़ी समस्या है। हाथरस, काका हाथरसी ने हाथरस का जो नाम रोशन किया, काका हाथरसी ने, निर्भय हाथरसी ने हाथरस का नाम विश्वविख्यात किया। उससे पहले भी हाथरस में एक दाऊ जी का बहुत बड़ा मंदिर है। दाऊ जी के नाम पर हाथरस में पंद्रह दिन का मेला उस मंदिर पर लगता है। तो उस दाऊ बाबा से हम तो यही कामना करते हैं, यही प्रार्थना करते हैं, हे दाऊ बाबा अगला मुख्यमंत्री तू हमें हाथरस का देना। दाऊ बाबा मुख्यमंत्री हाथरस का देंगे, ताकि आज हम सड़कों पे निकलते हैं ना तो यहाँ लोग कहते हैं कि एक कौन सा फिल्मी गाना था ना कि सड़क में, रोड में एक गड्ढा आया, तो हम तो यहाँ ढूंढते हैं कि गड्ढों में सड़क पाई जाती है।
गड्ढों में गड्ढों में सड़क पाई जाती है। मुख्यमंत्री हाथरस का हो, ऐसी इनकी कामना है। किस तरफ जा रहा है जब आप वोट डालने जाओगे, ईवीएम का बटन दबाने जाओगे, तो दिमाग में क्या चल रहा होगा, कौन सा मुद्दा जो है वो सबसे ज्यादा चल रहा होगा?
सबसे ज़्यादा यहाँ पर बेरोज़गारी और जल निकासी की समस्या है।
तो ये आ, काका हाथरसी के स्मृति भवन के प्रांगण के लोगों की आवाज है।
हाथरस की बात हो और रंगों की बात ना हो, ये भला कैसे हो सकता है। यहाँ का रंग सिर्फ प्रदेश ही नहीं बल्कि देश के अन्य राज्यों में भी भेजा जाता है। और जब हमारी Vote Express Hathras पहुंची तो रंग के कारोबार से जुड़े लोगों से भी हमने बातचीत की कि आखिर अब की होली में वो अपना वोट रूपी रंग किस चेहरे पहरे पर लगाने वाले हैं, यानी अब की बार वो किस मुद्दे पर वोट करने वाले हैं।
ब्रज की होली दुनिया भर में मशहूर है, लेकिन यह शायद बहुत कम को पता होगा कि सिर्फ ब्रज में ही नहीं बल्कि देश में जहां भी होली खेली जाती है उनके रंगों में हाथरस की खुशबू होती है। यानी हाथरस में रंगों का एक बड़ा कारोबार है और हम ऐसी ही एक फैक्ट्री में पहुंचे हैं जहां पर रंग बन चुके हैं और उनकी पैकिंग की जा रही है। और यहाँ हम तमाम लोगों से जानने की कोशिश करेंगे, कारोबारी से भी, बिजनेसमैन से भी और यहाँ काम करने वाले मजदूरों से भी कि आखिर वो चुनाव को लेकर क्या सोचते हैं, यहाँ पर चुनावी फिजा किस तरह की है। और ये तमाम देखिए रंग, होली आने वाली है और बड़ा दिलचस्प तथ्य आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश में चुनाव के नतीजे जिस दिन निकलेंगे 11 मार्च को, उसके दो दिन बाद ही होली है। तो ये तय होगा कि कौन सा राजनीतिक दल जो है, किस राजनीतिक दल के नेता होली मनाएंगे। यहाँ जो मजदूर है हमारे साथ, उनसे हम बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे। भैया वोट दोगे इस बार जाके?
देंगे वोट।
किसको दोगे?
मोदी को देंगे।
अच्छा, आप वोट डालने जाओगे इस बार?
हाँ क्यों नहीं जाएंगे, वोट डालना तो अधिकार है।
तो जब ईवीएम का बटन आप दबाने जाओगे तो दिमाग में क्या चल रहा होगा, सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा?
मुद्दा ये होगा जो नोटबंदी का जो काला धन वगैरह है वो समाप्त हुआ होगा और आगे होता रहेगा, इसलिए बीजेपी को ही सपोर्ट करना चाहेंगे।
बीजेपी को सपोर्ट करना चाहेंगे, यानी नोटबंदी का जो है ये समर्थन कर रहे हैं। ये पूरा रंगों के कारोबार की बड़ी फैक्ट्री है। यहाँ भी देखिए इसको डब्बे में पैक किया जा रहा है, जो रंग होते हैं डब्बे वाले, उस डब्बे में यहाँ पर पैक किया जा रहा है। और ये जो पैकिंग का काम है वो रंग है वहाँ पर, वो डब्बे में पैक किया जा रहा है। ये काम जो हो रहा है ये मैनुअली हो रहा है, यानी मैनुअली इसको डब्बे में भरा जा रहा है और उसके बाद इस पे ढक्कन लगाने के बाद फिर इस तरफ जा रहा है जहाँ पे मशीन के जरिए जो है जो ब्रांड नेम होता है वो यहाँ पर चस्पा किया जा रहा है। हम कुछ आगे भी बात करेंगे, कुछ और मजदूरों से भी बात करेंगे कि जब वो वोट डालने जाएंगे तो क्या सोच रहे होंगे, उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा। यहाँ भी पैकिंग की जा रही है, ये भी दूसरे तरह का रंग है, अलग-अलग क्वालिटी के जो रंग होते हैं उस तरह से यहाँ पे पैकिंग की जा रही है। और यहाँ लोगों से, बाबा वोट डालने जाओगे?
आ जाएंगे वोट डालने। सोचे कि हम तो मोदी को देंगे गाना कौन फूल पर।
ये जो पूरी फैक्ट्री है उनके मालिक से भी हम बात करेंगे, कारोबारी से भी बात करेंगे, जो तमाम यहाँ पे काम करने वाले लोग हैं। तमाम जगह जो है नोटबंदी एक बड़ा मुद्दा है, तो नोटबंदी से फर्क पड़ा है कारोबार पे, कुछ असर पड़ा है?
सर फ़र्क तो पड़ा है, लेकिन हमारा जो कारोबार है वो होली का है। हमारा जो कारोबार है वो मार्च के टाइम पे हमें पास फ़र्क सिखाएगा, जब तक शायद मेंटेन हो जाएगा सब।
चुनाव में आप जाओगे तो सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा? नोटबंदी तो चलिए मैनेज हो जाएगा, तब तक हालात सुधर जाएंगे। सबसे बड़ा मुद्दा दिमाग में क्या चल रहा होगा जब आप वोट देने जाओगे तो क्या सोचकर वोट करोगे?
सर पहला मुद्दा तो यही है, जो नोटबंदी के बाद क्या फ़र्क पड़ा। दूसरा करप्शन, जो मोदी जी कह रहे थे कि करप्शन हटेगा, उसको ही देखना है कि क्या है नोटबंदी के बाद ये रुकेगा या नहीं रुकेगा।
तमाम कारोबारी ये कह रहे हैं कि हालात जो है वो बिगड़े हैं वहाँ, चूंकि होली आने में अभी समय है, दो महीने का समय है, तो रंगों के कारोबारी का ये मानना है कि भ्रष्टाचार इससे मिटेगा, जैसा कि मोदी जी ने दावा किया, काला धन वापस आएगा और अगर ऐसा होता है तो ये बीजेपी के साथ खड़े नजर आएंगे। तो ये तमाम रंग अब उत्तर प्रदेश की जनता को ये डिसाइड करना है कि चुनावी नतीजे के महज 48 घंटे बाद कौन सा राजनीतिक दल रंगों की होली मनाएगा।
Hathras की पहचान सिर्फ रंग से ही नहीं बल्कि एक और चीज से है, और वो है हींग। यहाँ का हींग सिर्फ उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि देश के अन्य राज्यों में भी सप्लाई किया जाता है। ऐसे में आपकी चुनाव में क्या है हींग के कारोबारियों का मिजाज, सुनिए।
Hathras और हींग एक दूसरे का पर्याय है, तो हम ऐसे ही एक कारखाने में आए हैं जहां हींग को प्रोसेस किया जाता है, सुखाया जाता है और अलग-अलग तरह से हींग तैयार करके इसकी पैकिंग की जाती है, मार्केट में बेचा जाता है। और कई प्रांतों के लोग, सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही नहीं, कई राज्यों के लोग जो आते हैं, व्यापारी यहाँ आते हैं और यहाँ से हींग खरीद के ले जाते हैं अपने अपने राज्यों में बेचने के लिए। तो समाचार प्लस का Vote Express यहाँ पहुंचा है और हम हींग के कारोबारियों से और यहाँ मौजूद लोगों से, कारीगरों से, मजदूरों से जानेंगे कि आखिर चुनावी फिजा के बारे में उनका क्या ख्याल है और चुनावी माहौल के बारे में वो क्या सोचते हैं और खासतौर से जो मुद्दा विपक्षी दल बता रहे हैं कि नोटबंदी का असर कारोबार पे पड़ा है, वो भी हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ये इतना बड़ा मुद्दा है कि चुनावों को प्रभावित कर सके। इनसे बात करेंगे। कैसा चल रहा है सारा बिजनेस अभी?
शुरुआत में तो काफ़ी दिक्कतें आई थी, लेकिन इस समय करीब करीब लाइन पे आ गया है मामला जो है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। सब हम लोग जो है क्या बोलते हैं, स्वैप मशीन से ही पेमेंट ले रहे हैं, पैसे भी ले रहे हैं। चेक चेक द्वारा पेमेंट आ रहा है ज़्यादातर अब।
चेक और स्वैप मशीन से भी पेमेंट लेने हैं। एक चीज कहा जा रहा है जो विरोधी दल लगातार कह रहे हैं, बीजेपी ने लागू किया इसको, कैशलेस ट्रांजैक्शन की बात करें, डिजिटल ट्रांजैक्शन की बात करें, लेकिन सपा हो, बसपा हो, कांग्रेस हो, ये सब कह रहे हैं कि नहीं विधानसभा चुनाव में एक बड़ा मुद्दा होगा और जनता सबक सिखाएगी।
हाँ जी हाँ जी।
तो इतना बड़ा मुद्दा बन गया क्या?
नहीं नहीं नहीं, इससे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये तो जो है विपक्षी लोग तो अपना भाषण दिया ही करते हैं उल्टा सीधा। इस समय सब व्यापार सुचारू रूप से चल रहे हैं सबके।
अच्छा, मैं चुनावी माहौल की अगर बात करूं, हाथरस की बात करूं, तो कौन सी पार्टी आपको मजबूत लगती है जो यहाँ पर चुनाव जीते आपके हिसाब से?
ये हंड्रेड परसेंट बीजेपी जीते जीतेगी।
जब आप वोट देने जाओगे तो दिमाग में क्या चल रहा होगा कि क्या सोचकर वोट दे रहे होगे?
दिमाग में तो ये होगा विकास होना चाहिए देश का, कम से कम विकास हो और अनएम्प्लॉयमेंट ख़त्म होनी चाहिए, का बिजनेस बढ़ना चाहिए सबके।
चुनाव में वोट करोगे आप?
हाँ जी करेंगे।
तो क्या लग रहा है चुनावी माहौल, क्या लग रहा है, किस तरह का लग रहा है?
मोदी सरकार ही रहेगी चुनाव में तो। जो काम बढ़िया करेगा उसी के साथ है सरकार तो।
अच्छा अम्मा, आप वोट देते हो?
हाँ
तो इस बार क्या सोचा, किसको वोट करोगे?
बीजेपी की।
हाथरस की सफर हमारी Vote Express अपनी रफ्तार से आगे बढ़ते हुए अब आकर रुकी शहर के मशहूर घंटाघर चौराहे पर, और यहाँ मौजूद लोगों ने भी हमारी Vote Express के जरिए अब की चुनाव के लिए अपनी मुद्दे बयां किए।
एक आम मान्यता यह है कि अगर घर की घड़ी बंद हो जाए तो उस घर का विकास रुक जाता है, लेकिन यहाँ पूरे शहर की घड़ी बंद है। हाथरस का घंटाघर चौराहा है, घड़ी बंद है पिछले कई सालों से। शुरू करने के तमाम प्रशासन की जो कोशिशें हैं वो नाकामयाब हो चुकी है। और इसी घंटाघर चौराहे पर हमारे साथ यहाँ के प्रसिद्ध डॉक्टर और तमाम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। हम उनसे उनकी राय जानने की कोशिश करेंगे कि हाथरस के विकास के बारे में वो क्या सोचते हैं और यहाँ का चुनावी फिजा, चुनावी माहौल किस तरफ जा रहा है। डॉक्टर साहब, हाथरस में चुनाव होने वाले हैं पूरे उत्तर प्रदेश में, पहला चरण पंद्रह जिले में जिसमें हाथरस भी है। सबसे बड़ा मुद्दा हाथरस के विधानसभा चुनाव का क्या रहने वाला है आपके हिसाब से?
ये घड़ी बंद रहे या न रहे, इससे शहर तो नहीं चलना, लेकिन शहर तो अपने आप में वैसे ही बंद है। रास्ते है नहीं, सफाई है नहीं, इलाज है नहीं, तो शहर तो बंद है ही। हाथरस की जनता सरकार से यही कह रही है कि हमसे पूरा टैक्स लेते रहो और रिश्वत भी लेते रहो, दोनों देंगे, लेकिन हमसे वोट मत लो, क्योंकि हमारे वोट देने का कोई फायदा ही नहीं है। हमारे यहाँ से तो जितने रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं वो एक तरह से दिमाग से शून्य जाते हैं, उनमें ना बोलने की क्षमता है, थाना जाने की क्षमता तो होती है, दलाली कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, लेकिन जनता के लिए कभी कुछ नहीं करते।
विकास मुद्दा होना चाहिए।
विकास नहीं है तो कुछ भी नहीं है।
सन सैंतालीस से पहले का है ये घंटाघर बना हुआ अंग्रेजों के ज़माने का, चलता है बंद हो गया। इसकी घड़ी घड़ी की सुई ऐसी थी जो सब जगह घूमती, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है, अब सत्यानाश हो गया है।
क्या सोच के वोट डालोगे?
ये सोचेंगे भाई Hathras में विकास हो।
आपके हिसाब से Hathras में सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा क्या है?
चुनावी मुद्दा भाई साहब विकास का मुद्दा है, पर इसमें वादे होते हैं, काम कुछ नहीं होता है। अभी इलेक्शन आएंगे, हर, हर नेता वादा करेगा, पूरा वादा करेगा, पर काम उसके बाद जीतने के बाद कुछ नहीं होगा।
वोट डालने जाओगे तो क्या सोच के वोट डालोगे कि किसको मैं वोट कर रहा हूं और क्यों कर रहा हूं?
एक उम्मीद जो शुरू से चली आ रही है कि शायद ये कुछ कर दे, शायद ये कुछ कर दे, अगला नेता कर दे।
ये Hathras के घंटाघर के लोगों की आवाज है। हमारे साथ एक और व्यक्ति खड़े हैं, इनसे बात करेंगे। इस बार भाई साहब, चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा जब आप वोट डालने जाओगे?
विकास की बात आती है, जहाँ तक है लोग विकास चाहते हैं, लेकिन पिछले करने काफ़ी समय से देख रहे हैं कि जो जहाँ है वो वही है। Hathras में आप कहीं भी देखेंगे तो पुराने लोगों से भी पूछेंगे, जो गली जैसी है वो वैसी है ही। बस ये है कि पहले ईंट थी, अब पत्थर हो गए, अब नई तरह की वो टाइल्स आ गई हैं, बस उतना चेंज है। बाद बाकी लोगों को कहीं कोई किसी प्रकार की सुविधा नहीं है।
कौन सा राजनीतिक दल, कौन सा ऐसा नेता उत्तर प्रदेश में सरकार बनाएगा जो विकास करेगा आपके हिसाब से?
हमारे हिसाब से तो बीजेपी आनी चाहिए, बीजेपी आनी चाहिए और बीजेपी में एक अच्छी सोच के नेता हैं।
बीजेपी आनी चाहिए। तो ये Hathras के घंटाघर से जनता की आवाज थी।
हींग और रंगों के कारोबार के लिए मशहूर Hathras में आलू का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। ऐसे में जाहिर है कि यहाँ के किसानों को आलू की खेती के लिए काफी मेहनत करना पड़ता होगा। आखिर अब के चुनाव के लिए क्या है यहाँ के किसानों के मुद्दे, सुनिए।
Hathras में आलू की खेती भी सबसे ज़्यादा होती है, पूरे प्रदेश में ही नहीं बल्कि देश के आ, कई राज्यों में सबसे ज़्यादा जो आलू की खेती होती है वो Hathras में होती है। आलू के खेत के किनारे हम यहाँ पर मौजूद है और यहाँ आप देख सकते हैं कि इस लहलहाते खेत को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आलू की खेती कितने बड़े पैमाने पर Hathras में होती है और Hathras के तमाम बाजार जो हैं वो आलू से भरे हुए हैं। ये सीज़न एक तरह से शुरू हो जाता है और यहाँ पर तैयारी हो रही है ये पेस्टिसाइड्स के छिड़काव के लिए, और ये पेस्टिसाइड्स का छिड़काव हो रहा है आलू के खेतों में ताकि इसको रोग से बचाया जा सके और जो ठंड है उस ठंड से भी बचाया जा सके और ज़्यादा आलू की खेती हो, ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हो। और ये तमाम लोग कितनी मेहनत और मशक्क़त का काम है, आप देख सकते हैं कि किस तरह से पहले आलू बोया जाता है आलू के टुकड़े को, उसके बाद जब आलू एक तरह से बनने की स्थिति में आता है तो आलू ढंग से बने, अच्छा आलू बने, ज़्यादा आलू का उत्पादन हो, ज़्यादा आलू की खेती हो, उसको लेकर ये पेस्टिसाइड्स और इन तमाम चीज़ों का छिड़काव जो है वो किया जाता है। यहाँ पर बहुत सारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं जो इस पूरी प्रक्रिया में लगे हुए हैं, इनसे बातचीत करेंगे। आ, कैसी खेती आलू की कैसी हुई है इस बार यहाँ पे पूरे Hathras में?
इस बार आलू की खेती एकदम बढ़िया हुई है, एकदम स्वस्थ है, कोई दिक्कत नहीं है।
अब चुनाव आने वाले हैं तो क्या चुनाव में कौन जीतेगा इस बार, किसको वोट करोगे?
चुनाव में हम तो सिर्फ मोदी जी को वोट करेंगे, पहले भी किया था, इस बार भी करेंगे।
क्या सोच के वोट करोगे इस बार?
जैसे जो लागत लगी है हमारी आलू में, वो पैसा हमारा सही आए, मार्जिन मिले किसान को, किसान को कुछ अच्छे दाम मिले, उसका जो विकास हो। किसान जो अब के लॉस में गया है, कुल मिला के जो है कि इसका जो अब पैसा लग रहा हो, हम तो मोदी जी को वोट दे दें, लेकिन पैसा तो निकल के आए हमारी फसल का।
पैसा तो निकल के आया फसल का। और भी तमाम लोग जो है यहाँ पर मौजूद है, उन तमाम लोगों से भी हम जानने की कोशिश करेंगे। आलू की फसल तो बहुत अच्छी हुई, मार्केट में बेचने जा रहे हो तो कैसा पैसा जो है वो कैश मिल रहा है इस बार?
नहीं मिल रहा, कैश नहीं मिल रहा।
इस बार चुनाव का मूड क्या है, इस बार किसको वोट करोगे आप?
हम तो जो है मोदी को सपोर्ट करेंगे।
चुनाव आने वाले हैं तो मूड बनाया, कुछ सोचा है किसको वोट करोगे?
वोट तो मोदी जी को ही करेंगे, लेकिन उनसे अगर हमारी बात उन तक पहुंच जाए किसान लोगों की तो ज़्यादा अच्छा है कि आलू के बारे में मोदी जी सोचें और किसानों का लाभ, थोड़ा किसानों को लाभ दें, तो उससे किसान और खुश होंगे उनसे।
पीछे एक बुजुर्ग दंपत्ति हमारे सामने मौजूद हैं, ये बिल्कुल खेत के किनारे। आलू कैसा हुआ है इस बार खेत में?
खूब बढ़िया भाव, खूब टॉप तो तभी तो दोबारा करो है।
ये दोबारा करा आपने? और पहले जो करा था तो कहाँ बेचा पहले आलू?
पहले वहाँ बेचो कन्या गोकुल।
पैसा मिला, कैश में मिला पैसा?
हाँ बढ़िया मिलो।
अच्छा, हम अब चुनाव आने वाला है, वोट देने जाओगे आप? वोट देने जाओगे आप?
हाँ हाँ।
किसको वोट दोगे, कुछ सोचा आपने?
हाँ देखो को मांगे वोट इतना के देंगे, कोई हमारा भला करे तो आके देंगे।
क्या सोचा है आगे जब चुनाव आएगा तो वोट करोगे, कौन ऐसा नेता है जो पैसा दिलाएगा आपको?
मोदी ही देंगे हम तो।
कोई ना दे पावे, हमारे तो कोई ना दे पावे।
हम तो मोदी ही देंगे, चाहे मारे चाहे छोड़े।
मेरे हाथ में इस वक्त इत्र की बोतल मौजूद है। इत्र जो कि छोटे-छोटे बोतलों में आपके पास पहुंचता है, आप इसका यूज करते हैं खुशबू के लिए। और मैं इस वक्त हाथरस के हसायन में मौजूद हूं। इसी तरह का इत्र का ये प्लांट है जहां पर ये इत्र बनाया जा रहा है। यहाँ पर इत्र और गुलाब जल दोनों बनता है, लेकिन गुलाब जल का जो सीजन है वो 15 मार्च के बाद शुरू होगा। तो फिलहाल इस प्लांट पे जो है इत्र बनाया इत्र बनाया जा रहा है। और बड़ी दिलचस्प चीज जो हम आपको पूरा दिखाएंगे चुनावी मिजाज को बताने के साथ साथ भी कि किस तरह से ये बनाया जाता है। इसके ठीक पीछे जो दूसरी तरफ है बाकायदा एक खस का एक ढेर है, ये पूरा खस का ढेर है और इसको पानी में भिगो के उसके बाद आग में पानी में इसको उबाल के और फिर इससे जो एक तरह से रस निकलता है बहुत थोड़ी मात्रा में, उसके बाद उससे जो है वो इत्र बनता है। तो ये इत्र का प्लांट है और हाथरस के हसायन में हम इस वक्त मौजूद है तमाम लोगों से बात करने के लिए कि यहाँ का चुनावी मिजाज क्या है। पूरा कारोबार है, नोटबंदी नोटबंदी बड़ा मुद्दा लोग कह रहे हैं, कारोबार कैसा चल रहा है नोटबंदी के बाद?
बहुत हल्का है सर, इसमें बड़ा दिक्कत है, अच्छी खासी प्रॉब्लम भी आ रही है पैसे की।
नहीं तो सरकार तो कह रही है कि जनवरी के बाद सुधर गया, एटीएम में पैसा आ गया, बैंकों में पैसा आ गया।
नहीं सर, कुछ नहीं आ रहा, हम लोग चेक काटते हैं, चेक वापस आ जाते हैं हम लोगों के। और आगे आगे ऐसा रहेगा दो तीन महीने अभी।
दो तीन महीने रहेगा। तो अब तो चुनाव भी आने वाले हैं, तो चुनाव में कैसा मिजाज, मतलब वोट डालने जाओगे और क्या सोच के आप वोट डालोगे?
जी सर। नहीं, हम तो साइकिल को ही वोट देंगे। और ये देखें जब हम लोग आगे परेशान हैं तो हम क्यों वोट देने लगे बीजेपी को? आगे हमारा स्टाफ भी परेशान है, पैसे के लिए दिक्कत आ रही है बहुत बड़ी, तो फिर ऐसा आगे है क्या मतलब?
कई कारीगर भी यहाँ मौजूद है और बिल्कुल जो आँच है, जो धुआं है, बहुत तेज आ रहा है, इत्र बन रहा है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी मेहनत से इत्र जो है वो बनाया जाता है और बहुत तेज आँच में उबाला जा रहा है, धुआं भी बहुत तेज निकल रहा है, हमारी आंखों में भी लग रहा है। भैया वोट डालने जाओगे?
जाएंगे।
क्या सोच के वोट डालोगे?
हमारे लिए मोदी ने तो कुछ किया ही नहीं है और सपा सरकार ने बहुत कुछ किया है।
मोदी ने तो जो किया है अच्छा नहीं किया है, वोट तो हम सपा को ही देंगे। जो सपा ने बहुत कुछ पहले भी किया है, अब भी करेगी सपा।
सपा को वोट देंगे, लेकिन सपा में तो लड़ाई चल रही है बाप बेटे में।
कुछ भी चले, कुछ भी सही, उनमें कितना भी झगड़ा हो या कुछ भी हो, मगर सपा वोट हम सपा को ही देंगे।
हमारे साथ इस प्लांट के और आसपास कई प्लांट चल रहे हैं, उनके मालिक भी मौजूद है, उनसे भी हम बातचीत करेंगे क्योंकि पूरा बिजनेस वो देख रहे हैं। हसायन में मौजूद है, सिकंदराऊ विधानसभा में ये आता है। क्या चुनाव का माहौल बनना है, मतलब लोग जो वोट डालने जाएंगे तो सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा?
सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि यहाँ पर जो वोट डालने जाएंगे लोग तो सबसे ज़्यादा अखिलेश बाबू को लोग चाह रहे हैं और उन्होंने जो विकास कार्य किए हैं उससे जनता बहुत ही खुश है और यहाँ की जनता ये चाह रही है कि दोबारा सीएम अखिलेश बाबू ही हों।
ये विकास की बात कर रहे हैं तो ये Hathras की जनता की आवाज़ है। तमाम लोग विकास की बात कर रहे हैं, अलग-अलग पार्टियों की बात कर रहे हैं, कोई बीजेपी की बात कर रहा है, कोई बीएसपी की, तो कोई समाजवादी पार्टी की। और समाजवादी पार्टी में सबसे ज़्यादा जो बातचीत हो रही है वो अखिलेश के नाम की हो रही है। तो Hathras से Vote Express में बस इतना ही। अगले कार्यक्रम में हम आपको एक और जिले की हकीकत से रूबरू करवाएंगे। फिलहाल मुझे और मेरे कैमरा पर्सन आशीष सोनकर को दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की बाकी खबरें जानने के लिए देखते रहिए समाचार प्लस।